राम जी का माहौल त्रेता युग से है।
हम्म।
bjp 1980 में पैदा हुई है।
हम्म।
कौन होता है कोई निमंत्रण देने के लिए? भगवान जिसको जब बुलाते हैं लोग जाता है। जब इस देश की आज़ादी खतरे में हो, संविधान खतरे में हो, देश के नौजवान और किसान खतरे में हो, विपक्ष में रहते हुए तो हम इलाज ढूंढ नहीं सकते हैं। और भगवान और भक्त के बीच में किसी एजेंट का ज़रूरत नहीं होता।
नहीं लेकिन एक एक
लेकिन सिर्फ चुनाव लड़ना हमारा काम नहीं है। सीट कितना मिलेगा, सीट का कितना फ़ायदा होगा, चुनाव में इसका क्या लाभ होगा।
हम इस वक्त मणिपुर में हैं और आज दूसरा दिन भारत जोड़ो यात्रा का है। मणिपुर क्रॉस करके नागालैंड पहुंच रही है ये यात्रा। Kanhaiya Kumar फिर से एक बार भारत जोड़ो यात्रा में साथ में हैं। कन्हैया जी, तमाम सवाल आपसे पूछने रहते हैं, लेकिन अभी आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, आपने तमाम बातें करी। शुरुआत तो यही करते हैं कि आप और congress पार्टी सब लोग चुनावी राजनीति में हैं, तो ये राजनीतिक यात्रा क्यों नहीं है? ये चुनाव, सॉरी, राजनीतिक यात्रा तो है, पर चुनावी यात्रा क्यों नहीं है?
सबसे पहले तो जैसा कि आप जानते हैं, मकर संक्रांति 14 तारीख कल जो है यात्रा की शुरुआत हुई इम्फाल से, और राहुल जी वॉर मेमोरियल में जाकर के शहीदों को सदा सुमन अर्पित किए।
हम्म,
और आज 15 तारीख है, यात्रा की दू, का दूसरा दिन है और आज जो है सेना दिवस है।
हम्म, हम्म,
तो हम आपके चैनल के माध्यम से देश को सेना दिवस की बधाई देते हैं, हार्दिक बधाई देते हैं। और आपने कहा कि यह यात्रा जो है वो राजनीतिक यात्रा है, चुनावी क्यों नहीं है?
हम्म, हम्म, हम्म,
आप अपने सवाल में इसका जवाब दे दिए हैं।
हम्म,
जब हम किसी यात्रा को चुनावी यात्रा कहते हैं ना, तो क्या होता है कि उसके जो और पहलू होते हैं उसकी चर्चा नहीं होती है।
हम्म, हम्म, हम्म,
इसीलिए हम कह रहे हैं कि एक राजनीतिक पार्टी के द्वारा की जाने वाली यह वैचारिक यात्रा है कि हम इस देश के भीतर जो नफरत की विचारधारा है उसको समाप्त करके, जो बंटवारे की विचारधारा है उसको ख़त्म करके, लोगों के साथ होने वाले अत्याचार को समाप्त करके न्याय की पुनर्स्थापना करना चाहते हैं।
हम्म, हम्म।
ये इस यात्रा का उद्देश्य है। इसीलिए जो प्रश्न बार-बार पूछे जा रहे हैं ना कि सीट कितना मिलेगा, सीट का कितना फ़ायदा होगा, चुनाव में इसका क्या लाभ होगा, हम कह रहे हैं कि सिर्फ इसको चुनावी चश्मे से इस यात्रा को ना दे।
चुनाव तो लड़ना तो है, लड़ना तो है ही है ना कन्हैया जी।
लड़े ना, अभी 5 राज्य का चुनाव लड़े, फिर लड़ेंगे, लेकिन सिर्फ चुनाव लड़ना हमारा काम नहीं है। भारतीय राष्ट्रीय congress इस देश को आज़ादी दिलाने वाली पार्टी है। जब इस देश की आज़ादी खतरे में हो, संविधान खतरे में हो, देश के नौजवान और किसान खतरे में हो, तो उनके न्याय के लिए, उनके हक के लिए लड़ना जरूरी है।
हम्म।
इसीलिए तो हम लोग कह रहे हैं, जब देश में बह रही हो अन्याय की आंधी, तब लड़ रहे हैं rahulgandhi.
अच्छा, ये मैं आप चूंकि आप भी इम्फाल थे, अब हम लोग हिल्स में हैं, तो आपने देखा कि इम्फाल की कोई गाड़ी जो मैती गाड़ी है वो ऊपर नहीं आती है और कुकियों की कोई गाड़ी नीचे नहीं जाती। बाकायदा बस चेक कर रहे थे कि इसमें कोई मैती तो नहीं है, नीचे कोई कुकी तो नहीं है। इतना डिवीजन हो गया है और वो बहुत विजिबल है।
आपको लगता है कि आपकी यह यात्रा है, rahulgandhi की ये यात्रा जाहिर सी बात है मरहम तो है, पर ये जो विभाजन हो गया है उसको, उस खाई को पाट पाएगी?
देखिए, एक बात तो मैं यही आपसे कहना चाहूँगा कि आठ महीने से हम लोग ये बात बोल रहे थे। पार्लियामेंट में भी congress पार्टी जब अविश्वास प्रस्ताव लेकर के आई तो अविश्वास प्रस्ताव में नंबर तुम्हारे पास थे नहीं, था नहीं।
हम्म।
ये तो मालूम था कि सरकार जो है इस प्रस्ताव को जो है गिरा देगी क्योंकि नंबर उनके पास है। हमको क्यों मजबूरी में लाना पड़ा? हमको मजबूरी में इसलिए लाना पड़ा कि देश की चुनी हुई सरकार देश के एक महत्वपूर्ण राज्य के बारे में जो तनाव की स्थिति है, जो हिंसा है, जो बंटवारा हो गया है, सीमाएं खिंच गई हैं राज्य के भीतर ही, इधर एक का एरिया का व्यक्ति उधर के एरिया में नहीं जा सकता, उधर का इधर में नहीं आ जा आ सकता। तो यही बात तो हम लोग कह रहे थे कि आप बोलिए, चुप्पी तोड़िए मणिपुर पे जो है आप बताइए देश को कि जो है आप गुमराह मत कीजिए कि क्या हालत है, क्या स्थिति है। और उसी में जो देरी हुई है उसी के लिए जो है ये संकट हो गया। अगर आप तुरंत इसका इलाज ढूंढते, लेकिन विपक्ष में रहते हुए तो हम इलाज ढूंढ नहीं सकते हैं, ये तो जो सरकार है उसका काम है इलाज ढूंढना।
हम्म।
तो एटलीस्ट हम उस सवाल को उठाएं तो हमारी जितनी क्षमता है उससे हम लड़ें तो।
हम्म।
और जैसा आपने कहा कि जख्म अगर नहीं भर पा रहे हैं तो कम से कम मलहम तो लगाएं, एक कोशिश तो करें।
तो न्याय, न्याय तो तभी होगा जब चुनाव जीत के आएंगे, फिर अब शक्ति होगी आपके पास तो आप इम्प्लीमेंट करके कुछ कर पाएंगे।
बिल्कुल बिल्कुल, हम चुनाव जीते हैं और हमने की जो है जब भी भारत को एकजुट रखने की बात हुई है congress पार्टी ने काम किया है। आप जब imphal में होंगे किसी भी पुराने आदमी से पूछ लीजिए, आज भी लोग कहता है कि नेहरू की वजह से जो है, नेहरू जी की वजह से जो है मणिपुर भारत के साथ है।
हम्म।
ये लोग जानते हैं, ये लोग मानते हैं, यहाँ के लोगों को मालूम है।
हम्म। हम्म।
तो हमारी जब भी सत्ता आएगी स्वाभाविक रूप से जो है हम न्याय जो है उसको स्थापित करेंगे, लेकिन न्याय के लिए जब विपक्ष में हैं तो कम से कम लड़ तो सकते हैं, उस हक के लिए लड़ना तो ज़रूरी है।
चलिए अच्छी बात है। ये एक पूरे देश में, और ख़ासकर मैं नॉर्थ india की बात कर रहा हूँ, आप बिहार से हैं, मैं उत्तर प्रदेश से हूँ, माहौल राम मंदिर का बना हुआ है। आप लोगों ने न्योता रिजेक्ट कर दिया है, कई विपक्षी दल नहीं जा रहे हैं, bjp आपको रामद्रोही कह रही है, भगवान द्रोही कह रही है, कह रही है आप लोग तो टुकड़े टुकड़े देश टुकड़े करना, तमाम चीज़ों की उपमाएं दी जा रही हैं। इस नैरेटिव से कैसे लड़ेंगे Kanhaiya Kumar?
देखिए, ये बात जो bjp कह रहे हो आप भी जानते हैं bjp क्यों कह रही है।
हम्म।
आपने जो कहा ना कि राम जी का राम जी का माहौल त्रेता युग से है, bjp उन्नीस सौ अस्सी में पैदा हुई है, त्रेता युग से राम जी का माहौल है।
हम्म। हम्म।
ऐसा नहीं है कि bjp के आने से राम जी आए हैं, राम जी पहले से हैं, bjp अभी आई है।
हम्म। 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 हम्म।
आप यूं कह सकते हैं कि राम जी की वजह से भले bjp आ गई हो, राम bjp की वजह से राम जी नहीं है, ये सरासर झूठ है।
हम्म। हम्म।
और हमारे ऊपर तो bjp आरोप लगाएगी ना, हमारे, हमारी विरोधी पार्टी है वो।
हम्म। हम्म।
हम तो कुछ अच्छा भी करेंगे तो कहेगी कि हम बुरा कर रहे हैं। हमारे द्वारा खोले गए स्कूल में bjp वालों के बच्चे भी पढ़े, हमारे द्वारा खोले गए अस्पताल में bjp वालों के भी जो है इलाज हुए।
हम्म।
और congress पार्टी ने इस देश को बनाया, इस देश को चलाया, इस देश के सभी लोगों के लिए काम किया, तो भाजपा के लोगों के लिए भी काम किया। लेकिन भाजपा चूंकि हमारी विरोधी पार्टी है तो स्वाभाविक रूप से हमारे बारे में ख़राब बात करेगी।
चले जाते राम मंदिर तो क्या हो जाता, मतलब ठीक है चले जाते
जाते हैं, बिल्कुल जाएंगे, ले हर मंदिर में जाएंगे भाई, पूरे देश के किसी भी मंदिर में जाएंगे, किसी भी मस्जिद में जाएंगे, किसी भी गुरुद्वारे में जाएंगे, किसी भी चर्च में जाएंगे, इसमें दिक्कत नहीं है।
अयोध्या वाला राम मंदिर।
दिक्कत ये है कि राम जी के पास आने के लिए कौन होता है कोई निमंत्रण देने के लिए?
हम्म
भगवान जिसको जब बुलाते हैं लोग जाता है।
हम्म हम्म
हिंदू धर्म में तो यही आया है। और भगवान तो आपके मन मंदिर में भी रहते हैं।
हम्म
कहते हैं कि जब आपका जो है मन साफ हो, दिल साफ हो, ठीक है ना, ये धार्मिकता होती है। लोगों के प्रति जो है दुर्भावना नहीं हो, नफरत नहीं हो, लोगों के प्रति मोहब्बत हो, लोगों के प्रति जो है मानवता का भाव रखें, करुणा रखें, दया रखें, ये धर्म होता है। सद्भावना रखें, ये धर्म होता है। किसी भी धार्मिक अनुष्ठान और आयोजन में क्या कहा जाता है? विश्व में शांति हो, धर्म की स्थापना हो, अधर्म का नाश हो, प्राणियों में सद्भावना हो, यही कहा जाता है ना, यही सुनते आए हैं ना।
हम्म नाश हो, में सद्भावना हो। हम्म
यही तो हिंदू धर्म है, यही हिंदू संस्कृति है, यही सनातन परंपरा है। 22 तारीख के उस इवेंट की जहाँ तक बात है, सबको मालूम है कि यह एक राजनीतिक कार्यक्रम कर रहे हैं वो।
हम्म
और भगवान और भक्त के बीच में किसी एजेंट का जरूरत नहीं होता है।
नहीं रुके, एक एक और ये मुझे, मुझ- क्योंकि चुनाव होगा, रुके एक सवाल बता दे।
अब हम चलेंगे, हम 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 देर हो रहे हैं ब्रदर।
अरे चले चल चल देंगे आप गाड़ी तक।
हाँ हाँ, हमको ना एक्चुअली हम अटक जाएंगे नहीं तो।
चुनाव में तो चर्चा यही चर्चा ही होगी, राम मंदिर की चर्चा होगी और उस नैरेटिव से लड़ना होगा आप लोगों को।
अभी तो आपको इसमें यही चर्चा करना चाहिए कि देश में किसान आत्महत्या कर रहे हैं, जवान आत्महत्या कर रहे हैं, एक घंटे से कम समय में जो है एक नौजवान को आत्महत्या करनी पड़ रही है।
हाँ हाँ
तो देश में जो अन्याय का शासन है, जो अत्याचार का शासन है, ये समाप्त हो, न्याय की स्थापना हो। इसीलिए हम लोग कह रहे हैं कि जब देश में बह रहा हो अन्याय की आंधी, लड़ रहे हैं rahulgandhi. और आपके चैनल के माध्यम से देश के नौजवानों, किसानों, विद्यार्थियों, महिलाओं सबसे ये आग्रह कर रहे हैं कि अपने हक के लिए संघर्ष कीजिए। भीख में कुछ नहीं मिलता है, मांग के कुछ नहीं मिलता है, अपने हक के लिए लड़ना पड़ता है। अगर आपके साथ अन्याय हो रहा है, आप महसूस करते हैं कि आपके साथ कोई अन्याय हो रहा है, तो आप न्याय योद्धा बनिए और rahulgandhi जी की न्याय यात्रा में, न्याय की लड़ाई में, न्याय की इस मुहिम में शामिल होइए।
चलिए शुक्रिया कन्हैया जी, आपने हमसे बात की। तो कन्हैया बता रहे थे कि कैसे जो है ये यात्रा है ये मरहम का काम कर रही है और ये चुनावी यात्रा नहीं राजनीतिक यात्रा है और राजनीतिक पार्टी का काम है संविधान को बचाना। संविधान को बचाने की ये यात्रा चल रही है। आप देखेंगे यहाँ पर सुरक्षा व्यवस्था काफ़ी चाक चौबंद है। दूसरा दिन भी ख़त्म हो चुका है लगभग। लोगों में काफ़ी प्यार दिखा rahulgandhi के लिए, लेकिन rahulgandhi सत्ता में तो है नहीं, सत्ता में है प्रधानमंत्री modi, वो यहाँ पर अब तक नहीं आए हैं, नहीं पहुँचे हैं।
बदल उनके पास बदलने की शक्ति है। अब वो आए नहीं आए, लोकसभा चुनाव आएगा तो bjp यहाँ प्रचार करेगी, उसकी मजबूरी है। देखना होगा तब क्या मिजाज है, क्योंकि मणिपुर में बंटवारा साफ नज़र आता है। वैली इलाके में, इम्फाल इलाके में आपको मैती नज़र आएंगे, कुकी नहीं दिखेगा, और ऊपर पहाड़ में आपको एक मैती नज़र नहीं आएगा, सिर्फ कुकी नज़र आएंगे। बसों में हमारे भी चढ़कर चेक किया गया, कोई मैती तो नहीं है। तो इस तरीके की दूरी पैदा हो गई है पिछले आठ महीने में, इसको भर पाना बहुत मुश्किल है। तो ये यात्रा इस दूरी को भर पाए ना भर पाए ये नहीं कह सकते हैं, लेकिन मरहम लगा है। मणिपुर की जो दिल्ली से दूरी है वो कुछ कम हुई है, चर्चा शुरू हुई है, कम से कम न्याय यात्रा के बहाने ही सही मीडिया आया है, कुछ कवरेज हो रहा है, मणिपुर वालों की बात हो रही है, उनकी आवाज़ें सुनी जानी चाहिए और सुनी गई तो कुछ ज़रूर हल निकलेगा, क्योंकि राम मंदिर ज़रूरी हैं तो ये मणिपुर के लोग भी ज़रूरी हैं, ये उतने ही भारतीय हैं जितने कि हम और आप। सहयोगी शान अस्कर के साथ TheRedMike के लिए Saurabh Shukla.